अब ये तो कोई पाटियां जब बनती है तो पाटियां चलती ही है और मांजी जी आज किंदर सरकार में मंत्री है उनका बेटा विहार की सरकार में मंत्री है तो पाटी तो सरभाइब है पाटी तो चल रही है और निशी तोर पे इंडिये के साथ रहने का लाब भी जो हैसे उ रहेंगे पनोर्मा ग्रुप जो सोचता है वो करता है आपके अपने सपनों का आश्याना नमस्कार आप देखने सिटी पोस्ट लाइब और मैं हूँ आपके साथ प्रभाकर पांडे आपको बता दे कि भारतिये जनता पार्टी के प्रवक्ता प्रेम रंजन पटेल ने कहा कि पार्टी चलती भी है और पार्टी बनती है पार्टी चलने के लिए और ये बात इसलिए बोला कि जब पत्रकारून से सवाल किया कि जीतन राम मांची ने मुख्य मंत्री के उन बयान पर जिसमें उन्होंने कहा था कि आप जब पार्टी बनाएंगे तो पार्टी चलाएंगे कैसे आपके पास पैसे हैं क्या इस पर प्रतिकिर्या देते हुए जितनराम मानजी ने कहा था कि आज पार्टी मेरी चलवी रही है पार्टी बनी है और आज हम केंदर में मंतरी भी हैं इस पर प्रेंज रंजन पटेल ने कहा कि मुख्यमंतरी नितीज कुमार का जो ये बयान था उस पर तोड़ मडोर की बाते कहीं जा रही है जीतरनाम मांजी अपने भावनाव को परकट की हैं जीतरनाम मांजी ने कहा कि आज हम पार्टी जो है वो बनाए भी है और पार्टी चल रही है इसलिए कि केंदर में जीतरनाम मांजी मंत्री हैं एंडिया की सरकार में और उनकी बेटे भी बिहार सरकार में मंत्री हैं और क्या कुछ कहते नजर आए भारतिय जनता पार्टी के प्रवक्ता प्रेम रंजन पटेल पहले आप उनका बयान सुनें अब ये तो कोई पार्टियां जब बनती है तो पार्टियां चलती ही है और माजी जी आज किंदर सरकार में मंत्री है उनका बेटा बिहार की सरकार में मंत्री है तो पार्टिय तो सर्भाइब है पार्टिय तो चल रही है और निशी तोर पे एंडिये के साथ रहने का लाब भी जो हैसे उनको प्रात हुआ है तो पूरी मजबुती के साथ NDA के साथ वो रहे और आगे भी आसाय की NDA के साथ ही मिलकर करके हम रहेंगे जिससे NDA भी मजबुत होगा और सभी पार्टियां भी मजबुत होगी भारती जंता पार्टि के प्रवक्ता प्रेम रंजन पटेल ने कहा कि मैं आसा करता हूँ कि जीतर राम मांजी के पार्टि आगे चलती रहे और बिहार में उसका पार्टि ग्रोथ करते रहे और इसी तरह से जब सारी पार्टियां मजबुत होगी तो NDA गटवंदन मी मजबु इस तरह से क्या कुछ कहते नजर आए भारती जंता पार्टि के प्रवक्ता प्रेम रंजन पटेल आपको मैंने सुनाया तो फिलाल इस खबर में बस इतना ही आगे के तमाम खबरों के लिए बनेरे मेरे साथ वीडियो को लाइक करे शेयर करे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले धन्यवाद